एक प्रोफेसर को अपने उपर लगे हो एक दाक की वज़े से एक चोटे से टाउन में आना पड़ता है वहाँ पर एक अपसेस्यू अफेर की वज़े से उसकी पूरी लाइफ बरबात होके आज के हमारी मुवी में लव, रिवेंज, सालवेशन इस सब कुछ चीज़े है तो तक इस वीडियो को ज़रू देखना आज मैं आपको 2014 की स्कारलेट इनोसेंस एक कोरियन थ्रीलर मुवी एकस्प्रेंड करने वाला हूं अगर आपको वीडियो अच्छ रगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू करते जएगा बिना गज़िदेरी के एकस्प्र करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन केरेक्टर हमसे इंट्रोडियूस होता है इसका नाम है हक हक एक्चुल में सीयोल के एक बड़ी सी उनियोसिटी में प्रोफिसर था वहाव और उस पर इलजाम लगा एक स्टूडेंट के साथ हो इंटिमेट हुआ इसी वज़ इंस्पेशन चली की क्योंकि टाउन बहुत ही डल है यही पर वर्स्टॉप पर वेट करते हुए हो हमारी और एक मेन केरेक्टर से मिलता है इसका नाम है चंगी तो उससे कहती है मैंने इस गाव में किसी को भी सूट में नहीं देखा कहे कर वो चली गई इसके बाद जब वो क्लास्रूम में आया तो वहां सब ओर लोग थे नौवेल लिखते कैसे है इसके बारे में हाक उन्हें पढ़ाने वाला था वो गहते हैं और लोग कोई भी नौवेल लिख नहीं सकते आप सब को दिल से यंग होना पड़ेगा सब बुड़े लोग कहते हैं कि इस उम्र में को इस टाउन का रिकंस्ट्रक्शन होने वाला है एक घर सेल करकर उन्हें थोड़े से पैसे मिल जाएंगे उसके बाद उसी ओल जा सकते हैं अपने नई लाइफ स्टार्ट कर सकते हैं मदर गयती है कि तुमारी शादी भी हो जानी चाहिए तुम किसी अच्छे लड़के को जुदो उसके साथ शादी कर लो मदर का एक ही सबना था ज домой जल से खिराव सबकुछ देखते देखते वह आपर पहुच गया था वो उस्ते कहती है कि तुम बहुत ही अजीब हो अकेले सुट में राइड करने के लिए आया हुए हो हाग कहता है कि मैं राइड करने के लिए ने आया मेरा यहाँ पास ही literature का class है चंगी literature में बहुत ही interested है तो नेक सिन में directly हाग की class में वो भी admission ले लेती है लिटरिचर से ज़्यादा वो हाग में भी इंटरेस्टेट थी आज क्लास के बाद सब स्टूडेंट्स अगिरा मिलकर डिनर कर रहे थे यहाँ वर एक ओल्ड मैन चंगी से बुशता है तुम्हारी ब्लाइंड डेट केसी थी चंगी नहीं चाहती थी इसके बारे में हाग को पर पहार निकल जाती है उसके पीछे हाग भी आया चंगी का घर दूर था पर वह भी हाग के पीछे पीछे आती हाग के खोटल तक यहाँ पर वह अगेर आई ड्रिंक और डिनर करता है चंगी यह सब देख रही थी रात में उससे सपने आए यह वह और हाग यह दोनों रोल हाग ने का अगर बोर हो रहा है तो कुछ इंट्रेस्टिंग चीज़े ट्राइ करो चंगी पुछती कि ऐसा क्या कर सकते है हाग कहता है मैं इतने इंट्रेस्टिंग नहीं उसने बोटल निका ली और ड्रिंक कर रहा था चंगी कहती कि मुझे भी ट्राइ करना है पर यह फैमी हुई थी इसी वज़े से मुझे यहाँ पर भीज दिया गया है चंगी ने इस पर भिलीव किया हाँ को यह बात अच्छी लगती है यही बर हाँ को उसकी डॉर्टर को कॉल आ जाता है उसकी डॉर्टर उसे घर बुला रही थी हाँ में जो इल्जाम लगे थे इसके वज इसमें तो चड़ा पर नीची उतर गया वो चंगी से गयता है अगर मैं ऐसे ही घर गया तो फिर से मेरी वाइफ के साथ मेरा जगड़ा हो जाएगा इसके बाद चंगी भी हाँ के साथ उसके घर पर आई यह दोनों इंटिमेट हो जाते हैं अगली रात यह दोनों चंगी ज तो सब को सब चीजे पता चल जाती है चंगी की मदर डेव थी तो कुछ भी सुन नहीं सकती थी पर सब लोग सिर्फ चंगी के बारे में बात कर रहे थे तो फाइनली लिफ्स पढ़कर उसे समझ में आ गया चंगी की मदर को बहुत बुरा लगता है चंगी और हाग ये दोनों एक साथ बहुत खुश थे ये दोनों अलग-अलग जगा पर घूमें एक शौप से होते हुए चंगी को वहाग के शूज बहुत पसंद आए हाग उसे बता नीचलने देता और बाद में उसके लिए बाई कर लेता है उन्होंने आज चंगी का हैंड डॉन डॉइंग भी नि को घर पर इन्वाइट कर लो मैं उसके लिए खाना बनाती हूँ हाग कहता है कि हम दोने सिर्फ ड्रिंग करेंगे उसके बाद वो चला जाएगा हाग अपने फ्रेंड से मिला तो फ्रेंड कहता है तुम्हारे उपर सब कुछ ब्लेम चला जा चुका है उस लड़की ने अड चंगी डिनर वेगरा बनाती है पर वो घर पर ही नहीं आया हाग कॉल पर उसे कहता है तुम घर चली जाओ मेरे लिए वेट करने की जरूरत नहीं मौर्निंग में जब वो हाग से मिलने के लिए तो उसका सारा खाना यह बाहर पड़ा हुआ था हाग उसके साथ आज लंच कर भी मना कर देता है चंगी हाग को किसी भी हालत में छोड़ना नहीं चाहती हो एक्चुल में अब प्रिंग्नन भी थी हाग इस टाइप यह कोई भी रिस्पॉंसिविलिटी नहीं चाहता तो अब और शन करने के लिए उसे होस्पिटल में लेकर आता है इतना सारा ट्रबल द खेती है अपने आपका कोई भी खיल नहीं रखती है हग नहीं उसे medicine दिया अपने बाहों में लिया कहा कि अपना तुम खेल रखा करो उसे भी बुरा लगता है वो कहती है यह मुझे पता है कि तुम गलत आदमी नहीं पर फिर भी कुछ गलत चीज़े तुम कर डालते हो वाफ से एक अच्छी वाइक बनने का ट्राय करेगी हुग ने चंगी से प्रॉमिस किया था कि उसे मिलने के लिए वह वापस आएगा औ तो यहां से चली जाओ चंगी भी मान जाती है हाग के फ्रेंड ने सब देख लिया था वह गयता है अब फिर से कुछ उल्ड़ा सिदा मत करना जिससे तुम फिर से ट्रबल में आ जाओ चंगी जब घर पर आई तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है हाग से मिलने के बाद वो टारकली उसके साथ ही रहर रही थी रात में चंगी बादर यले डिनर बना रही थी तभी हाग उसे मिलने के लिए आया वो गास ओन छोड़ कर वैसे उसे मिलने के चली की सी worms स्कूल से अपनी वाइव से बात करो सब लोग समझ जाएंगे हाग ने अपने कॉलेज से बात की थी अगर उफेसे किसी स्कैंडल में पकड़ा किया तो उसका पर्मनेंटली जॉब जा सकता है वो चैंगी को ऐसे ही छोड़ कर चला जाता है वो गिडगिड़ा रही थी पर वो मानता नहीं जंगी फ्लेम ओन करकर ही आई हुई थी तो उसके पूरे घर को आग लग गई हाग उसे रोकता है कि प्लीज अंदर मच जाओ पर अपनी मदर के लिए वो अंदर चली जाती हाग ने फायर डिपार्मेंट को कॉल कर दिया और वहाँ से वैसे ही चला जाता है प्लीज आठ साल बीट गए हाग कहता है कि मेरी लाइफ में बहुत कुछ बुरा हुआ पर फिर भी पहले वह जैसा था वैसा ही अब भी रहा उसका एक बुक पब्लिश हुआ और उस सक्सेस्फुल बन जाता है अब इनने सारे पैसे लेकर वह वाइल जी रहा था कसीनोस में जाता था और बहुत मजे करता था आज कल एक रिपोर्टर के साथ भी उसका अफेर चल रहा है रिपोर्टर और हाग यह दोनों फेमस है तो पब्लिग ली डेट नहीं कर सकते रिपोर्टर जाती थी कि इस रिलेशनशिप को एकसेप्ट करें पर हाग इसके लिए रेडी नह हो गया उसे छोड़ कर चली गई आज कल हाग को अपनी आइस को लेकर प्रॉल्म आ रहे थे तो डॉक्टर के पास गया डॉक्टर उसके ते हैं तुम्हें कंडिशन है इस वज़े से स्लोली स्लोली तुमारी वीजन जा सकती है अगर तुमने अभी क्या अभी अल्कॉल सिग कैसे किसी भी इल्लीगल चीज से असोसियेटेड नहीं हो सकता तो इस वज़े से युनिल सिट्यों से सू कर देती है इसे फाइट करने में उसके सारे वैसे चले गए वाट साल पहले जैसा था आज भी वैसाई है पर यह उसके डॉटर को अच्छा नहीं लगता वो उसे हाग ने अपनी लाइफसाल कंटिन्यू की थी तो इस वज़े से अब वो देख नहीं सकता वो चंगी को बहचान नहीं पाता चंगी अपनी आपको द्योगी के नाम से इंट्रोडूस करती है उसने कहा कि मैं तुम्हारी नेवर हूँ मुझे तुम्हारा काम बहुत अच्छ हालती थी एक दिन वो इससे कहती है कि एक बहुत ही अच्छे से डॉक्टर को जानती हूँ वहाँ पर जाकर हम चेकप करवा सकते हैं यह दोनों डॉक्टर के पास आए डॉक्टर ने कहां एक न्यू टेक्निलोजी आई हुई है पर इसे इंप्लिमेंट करने के लिए बहुत जीट भी रहे थे हाक को लगा आज रहा तो सब कुछ जीट सकता है पर अचनक से वह हारने लग गया सारे पैसे उसके भरवात हो गया अब उसे और भी लग रहा था कि जो पैसे लॉस्ट किया है वो फैसे वापस मिलने चाहिए उसने इस क्लब की गुंडे से बहुत ज़्य इंट्रेस रेट पर कुछ पैसे बोरो कर लिया है यह सारे वैसे भी हार जाता है नेक सिन में चंगी और हाक की डॉटर बात कर रहे थे वह कहती है मदर जिस तरीके से होनी चाहिए वैसे तुम सब कुछ हो स्वीट हो टेंडर हो पर उसे चंगी के बारे में कुछ गलत लगत हो नहीं चाहती कि चंगी उसकी मदर बने इस बात से इन्हें कुछ भी फरक नहीं पढ़ने वाला एक दिन चंगी और हाक के दोनों इंटीमेट हो जाते हैं इन्हें इंटीमेट होता हाक की डॉटर ने देख लिया था जिस गुंडों से हाक ने पैसे लिये थे उसके घर पर रख कर गए यह जब डॉटर देखती हैं तो बहुत ही डर गई थी और भी थोड़े दिन गुजर गए हाक कुछ भी पे नहीं कर पाया फिर से गुंडों उसके पास आये और उसे बहुत मारते हैं वो उसे कहते हैं अगर तुमने अपनी डॉटर को हमें सेल कर दिया तो हम त को बहुत बुरा लगता है हाक की डॉटर को जो भोश आया तो डारेक्टली अलग कंट्री में थी यह गुंडाव से यह ता है तुम्हारे फादर ने हमें तुम्हें सेल कर दिया वैसे तो चाहते नहीं थे पर अपनी आखों के लिए उन्हें करना पड़ा हाक ने जब यह स था ख्याल रख है हाक कुछ देख नहीं सकता तो चंगी अगर हैड़ नहीं करेगी कि तो कुछ भी घर नहीं पाएका चंगी उससे बाद दे रहे थी तो उसने गा को मजो बरबाद कर दिया मेरी तॉड़टर को मार ड़ा तुम्हारी वजह से मेरी डाधर और मेरी मदरThis हो क्या तुम्हें आब याद आ रहा है हाग को समझ में आ गया कि ये चंगी है हाग ने का मुझे शक तो आया था पर उसे इसने इग्नॉर कर दिया चंगी ने का कि उसी दिन मैंने डिसाइड कर लिया था ये मुझे जो दगलिफ हुए एक दगलीव में तुमें विदूंगी जो भी हाक के साथ हुआ उसका ब्लाइंड होना इसके पीछे चंगी थी जो गुंडा हाक की डॉक्टर को ले कर गया उसे भी ये सब करने के लिए पैसे चंगी नहीं दिये थे हाक के जाने के बाद उसने मेहनत की थी इस वज़े से रीच बन गए और इसके बाद उसने उसे बदला लिया ये सब पता चलने के बाद भी हाक चंगी को कुछ भी कर नहीं पाया हाक के सामने ही चंगी हाक के डॉक्टर को घर पर ले कर आती है उसके साथ इंडिमेट हो जाती है हाक बहुत ही डिस्टाब हो चुका था तो बहुत सारी बाते हो लिखता है चंगी उसे कहती है तुमारी आग जाने के बात भी तुमारी व्राइटिंग परफेक्ट है ये दोनों अब भी एक साथ ही रह रहे थे एक दिन अचाना से हाक की डॉटर वापस आके वो चंगी से यह दिया कि मैं ग्रीच ओल्ड मैन से मिली थी उसने उसे बहुत सारे पैसे दिये इसी वज़े से वो फ्री हो चुकी है हाक की डॉटर का आना ये चंगी को अच्छा नहीं लगा वो फिर से गुंडे को कौल लगाती है पर गुंडा कहता है उसने जो भी सब पैसे लिये थे सारे वापस कर दिये है अब वो तुम्हारी ब्रॉलम है चंगी जब शौवर ले रही थी तो वाँ उसके बास हाक की डॉटर आई चंगी के बॉड़ी पर बरंस के निशान है उससे कहती है तुमने बहुत ही सफ़र किया पर तुम्हारी वज़े से मुझे भी बहुत ही तकलिफ उठानी पड़ी है वो अब उससे बदला लेगी डॉटर ने हाक से कहा कि आपकी अब मैं सरजरी करवाऊंगी हाक को अब इन डॉटर से मिलकर बहुत अच्छा लगा था इस सारी बात वो चंगी से करता है उसने जो भी किया इन सब चीजों के लिए स्वारी कहा कहता है मेरे आख वापस आने के बाद मैं फिर से बुग लिखूंगा तुमारा अच्छे से खैल रखूंगा चंगी कहती है कि तुम इतनी अच्छी बाते मत करो तुम्हें सूट नहीं करती वो रोने लग गई थी तब ही चंगी का गुंडा उसे ही किन्ड़ाप कर लेता है चंगी की आखे निकाल कर उन्होंने हाग को दे दी यह हाग की डॉटर का बदला था मूवी के लास सीन में देखते हैं कि हाग अब सब कुछ देख सकता है और चंगी अंधी बन शुकी है हाग उसे पाक में लेकर आया था उसने कहा कि मैं तुम्हारा खैल रखूंगा उसने उसे आई लव यू कहा यही बरे मूवी एंड हो जाती है मूवी में चंगी को हाग से बदला लेना था बरे बदला लेने में उसने उसके डॉटर को बहुत ज़ादा हर्ट किया इस सब वज़े से उसे भूगत ना पढ़ता है उसकी आखे चलीगी हाग ने जो भी किया था जिंदा होकर ही उसे सब कुछ सफर करना पड़ा अपनी बेटी उससे दूर चलीगी उसकी वाइफ की डेथ हो गई अब वो चंगी के साथ तो रहेगा पर एक गिल्ट में हमेशा उसका खैल रखते हुए इसी तरीके से इस मुवी की ट्राइजिक एंडिंग हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छ लगा तो प्लीजी से लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहते हो तो प्लीजी से चालों को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम वीड़ से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे है